Hello friends, welcome to editorialanalysis by Simplified Civil Services. आज 30 सितंबर को दो आर्टिकल डिस्कस करेंगे। दोनों आर्टिकल thehindu से लिए गए हैं। फर्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है डिमांड फ्लक्स। इसमें हम इंडिया की ग्रोथ स्टोरी की बात करेंगे। इसके अलावा जो रूरल डिमांड है उसकी चर्चा की जाएगी, अर्बन डिमांड की बात करेंगे। लेटेस्ट जीडीपी नंबर क्या शो कर रहे हैं, ट्रेंड्स बहुत पूछे जा रहे हैं आजकल यूपीएससी में, सो ये आर्टिकल आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है MAD doctrine, Ukraine Russia conflict के ऊपर ये आर्टिकल आया हुआ है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल है। इसमें रशिया की जो न्यू डॉक्ट्रिन है, न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन, उसे डिस्कस किया जाएगा और उसके क्या इम्प्लीकेशन हो सकते हैं इंडिया के लिए, वर्ल्ड के लिए, यूक्रेन के लिए, वो सारे एस्पेक्ट भी कवर करेंगे। अगर आपको हमारा एनालिसिस पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेली हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं जिसकी लिंक नीचे प्रोवाइड की गई होगी। आइए शुरू करते हैं हमारा एनालिसिस। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है demand flux. Article thehindu में आया है। G S three economy mains के पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से भी इक्वली इम्पॉर्टेंट है। डेटा बेस्ड आर्टिकल है, सो प्री में भी काम आ सकता है, मेंस में भी काम आ सकता है। ट्रेंड्स आजकल पूछे जाने लगे हैं मेंस में। जी एस थ्री का अगर पहला क्वेश्चन आपको याद हो तो ट्रेंड पूछा गया था, सोशल वेलफेयर स्कीम में सरकार एलपीजी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन के बाद से कितना ज़्यादा खर्चा कर रही है, उसका ट्रेंड आया था। सो ट्रेंड पूछे जाते हैं आजकल। और डेटाबेस जितने आर्टिकल होंगे मेंस के लिए भी इम्पोर्टेंट होंगे और प्रीलिम्स के लिए भी इम्पोर्टेंट होंगे। शुरू कर लेते हैं। India's resounding 8.2% GDP growth in 23-24 came with two worrying portents. The first is the farm sector lost momentum due to an unhelpful monsoon and private consumption spend rose at less than half of the economy pace. In fact, 4% growth in private final consumption expenditure was the weakest since 2002 and 3, if one excludes 2020-21 when COVID first hit in the world. So क्या कह रहा है, 8.2% से ग्रो कर रही है इंडिया की economy, fastest economy in the world and सारी सारी चीज़ें सब जानते हैं हम। लेकिन इसमें दो इश्यूज थे लास्ट ईयर जो ग्रोथ हो रही थी। पहला था जो फार्म सेक्टर है उसने मोमेंटम लॉस्ट कर दिया था, एग्रीकल्चर जीडीपी बहुत कम थी। उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि मानसून सही नहीं था, काफ़ी जगह सूखा पड़ा था और कुछ जगह बाढ़ आ गई थी। सो वेरिएबल रेनफॉल हुई थी, उसके कारण जो लास्ट ईयर फार्म सेक्टर है वो बहुत स्लोली ग्रो किया था। और दूसरा इशू क्या है, प्राइवेट कंजम्पशन काफ़ी कम हो गया है। प्राइवेट कंजम्पशन जो फाइनल स्पेंडिंग है वो काफ़ी कम हो गई है। प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर की बात करें तो ये 4% से ग्रो कर रहा है, जो 2002 और 3 के बाद से स्लोवेस्ट है। कोविड ईयर को हम छोड़ देते हैं। प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर का मतलब क्या है, जितने भी रेसिडेंट्स हैं एन आर आईज़ हैं, वो सारे के सारे इंडियन इकॉनमी के जो फाइनल गुड्स हैं और सर्विसेज हैं उसमें कंजम्पशन कर रहे हैं। सो हमारी जो इकॉनमी है ऑलमोस्ट देखा जाए तो क्या है, कंजम्पशन बेस्ड है। हम लोग एक्सपोर्ट ज़्यादा नहीं करते हैं, कंजम्पशन करते हैं। मैक्सिमम जितना भी प्रोड्यूस प्रोडक्शन होता है सारा का सारा हमारी जनता ही कंज्यूम कर लेती है, बाहर भेजने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। सो ओवरऑल इकॉनमी अपनी कंजम्पशन बेस्ड इकॉनमी है और अगर कंजम्पशन कम होगा तो ये हमारे लिए बिल्कुल भी अच्छे संकेत नहीं है। Of course some of this stem from the farm sector rain woes that weigh down rural demand, while economists flagged a K-shaped consumption pattern of higher end goods and services seeing the greater offtake than the rest. So obvious है कि, अ, जो वर्षा नहीं हुई है उसके कारण जो फाइनल कंजम्पशन है स्पेशली रूरल एरिया में वो कम हुआ है, क्योंकि रूरल डिमांड कम हो, है ना, क्योंकि रूरल इकॉनमी वीक हुई है, एग्रीकल्चर ग्रोथ नहीं हुई है, लोगों के पास इनकम नहीं आई है, तो ऑब्वियसली जो एक्सपेंडिचर होगा वो कम होगा। तो ये काफ़ी ऑब्वियस है कि ये होना था क्योंकि एग्रीकल्चर इकॉनमी वीक रही है। जो इकोनॉमिस्ट हैं उनका कहना है कि के शेप रिकवरी है। मैंने ये के शेप के बारे में अलग से बताया हूँ और के शेप कंजम्पशन पैटर्न भी है। जो goods and services luxury items हैं उसका ऑफटेक ज़्यादा है, जो एसेंशियल आइटम है उसका ऑफटेक इतना ज़्यादा नहीं हो पा रहा है। सो जो रिच लोग हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं लग्जरी आइटम्स को, और पुअर ना लग्जरी ले पा रहा है और ना एसेंशियल ले पा रहा है। A normal monsoon this year, it was hoped, would help farm sector and rural demand rebound and shore up overall consumption to the level that spur growth as well as hasten an uptick in industrial capacity utilization rate to threshold that compel private sector to ramp up. So, rural demand कम होने के कारण, ओवरऑल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कम होने के कारण जो प्राइवेट सेक्टर है उसने इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, ये सबसे बड़ा इशू रहा है। लेकिन इस साल पानी मस्त आ रहा है, रेनफॉल की कमी नहीं है, अभी भी गिर ही रहा है, जहाँ देखो वहाँ गिर रहा है, सो रेनफॉल का इशू नहीं है। अब ये हो सकता है कि बाढ़ आ जाए उसके कारण नुकसान हो जाए तो हो जाए, लेकिन ओवरऑल एग्रीकल्चर ग्रोथ इस बार हमें बहुत बढ़िया देखने को मिलने वाली है। दूसरा क्या है, अब ग्रोथ अच्छी हो जाएगी, एग्रीकल्चर ग्रोथ बढ़िया हुई तो ऑब्वियसली जो रूरल एरिया में लोग रह रहे हैं उनकी इनकम अच्छी हो जाएगी, इनकम अच्छी हो गई तो खर्चा करेंगे, खर्चा करेंगे तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बढ़ेगा, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बढ़ेगा तो रूरल इंडस्ट्री सोचेगी यार डिमांड बढ़ रही है हमारे गुड की, फटाफट सप्लाई बढ़ाओ, सप्लाई बढ़ाओगे तो फिर वो इन्वेस्टमेंट करना चालू करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे तो क्या होगा, इन्वेस्टमेंट करेंगे तो डिमांड और बढ़ेगी बाकी चीज़ों की, रॉ मटेरियल की, एम्प्लॉयज़ की, और फिर employment, GDP and growth and all, ये पूरी साइकिल चलना शुरू हो जाएगी।
सो, उम्मीद करते हैं ऐसा आर्टिकल में लिखा है कि इस साल के बाद से जो प्राइवेट सेक्टर है वो किक इन कर जाएगा, एंटर कर जाएगा, ज़्यादा बिना ज़्यादा रिस्क लिए और बिना डरे, एनिमल स्पिरिट के साथ। Growth number for the first quarter suggested this story was playing out with the PFCE rises at a 7 quarter high of 7.4%, outpacing the 6.8% GDP uptick. So first quarter के नंबर आ चुके हैं 2024-25 के। अब 24-25 के फर्स्ट क्वार्टर के नंबर जो हैं वो उसमें जीडीपी 6.8% है और private final consumption expenditure 7.4% है, जो कि हमें लग रहा था कि ऐसा हो सकता है, जीडीपी तो उतनी ज़्यादा नहीं रहेगी लेकिन प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बढ़ेगा क्योंकि रूरल इकॉनमी इस बार अच्छी रही है। तो जो रूरल डिमांड है वो इंक्रीज हो गई है और वो इससे भी पता चलता है कि जो टू व्हीलर सेल है वो भी धीरे-धीरे बढ़ती जा रही है रूरल एरिया में। India Ratings reckon that the real rural wage growth turned positive in July and is expected to stay positive aided by cooling inflation. So India Ratings के हिसाब से जो रियल रूरल वेज ग्रोथ है वो पॉजिटिव रहने वाली है, मतलब कुछ ना कुछ ग्रोथ होगी रूरल, अ, लोगों की इनकम में जुलाई में, और आने वाले समय में भी ये पॉजिटिव रहने वाली है और इन्फ्लेशन भी कम हो गया है। This bodes well for consumption. However, a twist in the tale may be imminent with urban demand beginning to slow some, show some fatigue. So, rural demand बढ़ गई, अब दिक्कत आ रही है अर्बन डिमांड की। अर्बन कंजम्पशन कम होते जा रहा है, अर्बन कंजम्पशन, अ, इस बार जो है हमें कम देखने को मिला है। Last Tuesday, S&P Global Rating, which expect India to grow at 6.8% this year, said high interest rate are tem-, tempering urban demand. ठीक, सो जो S&P Global Rating credit rating agency है, इनके हिसाब से जो अर्बन डिमांड है इंडिया की वो कम होती जा रही है और उसका सबसे बड़ा रीज़न है इन्फ्लेशन, और उसमें भी फूड इन्फ्लेशन। यार बहुत ज़्यादा फूड इन्फ्लेशन हो गया है, ये तो फैक्ट है। इस बार यूपीएससी मेंस में फूड इन्फ्लेशन के ऊपर क्वेश्चन भी आया था, फूड इन्फ्लेशन के रीजंस क्या है और क्या आरबीआई से कंट्रोल कर सकती है, और ये मैं कई बार एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि फूड इन्फ्लेशन आरबीआई कंट्रोल नहीं कर सकती क्योंकि ये सप्लाई साइड इन्फ्लेशन है और इनके पास जो टूल्स अवेलेबल हैं वो सिर्फ डिमांड साइड के हैं। सो आप फूड इन्फ्लेशन को डायरेक्टली कंट्रोल नहीं कर सकते। ये सारी चीज़ें मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, उसी के ऊपर इस बार मेंस में भी क्वेश्चन आया था। सो अर्बन एरिया में जो डिमांड है वो कम हो रही है, उसका सबसे बड़ा रीज़न है जो इन फूड इन्फ्लेशन है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होते जा रहा है।
The RBI Consumer Confidence Survey for July shows a turn in the tide with current and future confidence level of the urban buyers dropping. So RBI का जो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे होता है जुलाई का, वो आ, उसके नंबर्स आए हैं और उसमें ये पता चला है कि जो अर्बन बायर्स हैं उनका कॉन्फिडेंस इकॉनमी के ऊपर ख़त्म होता जा रहा है। ये बहुत ही ख़तरनाक चीज़ है। कैसे ख़तरनाक है यार? इकॉनमी फेथ पे चलती है। अगर सारे कंज्यूमर्स ये सोचें कि इकॉनमी में प्राइसेस गिरने वाले हैं या फिर इकॉनमी आने वाले समय में ख़राब करेगी, तो क्या करेंगे वो? अपनी सेविंग बढ़ा देंगे। सेविंग्स बढ़ाना उन्होंने चालू कर दिया क्योंकि उन्हें फ्यूचर की बैड सिचुएशन के लिए तैयार रहना है। सो उन्होंने सेविंग्स करना ज़्यादा कर दिया, कंजम्पशन कम किया। अब सब कंजम्पशन कम करेंगे तो डिमांड कम हो जाएगी, डिमांड कम हो जाएगी तो जो आपका ग्रोथ है वो धीरे-धीरे कम होने लगेगी और इकॉनमी डिफ्लेशन की तरफ बढ़ने लगेगी। सो पूरी की पूरी इकॉनमी सिर्फ इस उम्मीद पे है कि इकॉनमी आगे ग्रो होगी या फिर इकॉनमी आगे चल के, अ, जो है डिप्रेशन में जा सकती है। इस एक्सपेक्टेशन पर ही आपकी इकॉनमी चल रही होती है, इकोनॉमी फेथ पर चल रही होती है। सो एक्सपेक्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है और अर्बन बायर्स की ये उम्मीदें हैं कि आने वाले टाइम में जो इकॉनमी है उसकी सिचुएशन और ख़राब होने वाली, जो कि बिल्कुल अच्छी न्यूज़ नहीं है। इसके अलावा जो फाइनेंस मिनिस्ट्री का डेटा है पैसेंजर टू व्हीलर सेल्स का, वो ये इंश्योर कर रहा है कि अर्बन डिमांड कम हुई है अप्रैल से अगस्त के बीच में। वॉलेट्स क्रिपल्ड होते जा रहे हैं because of high food inflation. Ability of urban Indians to create room for discretionary spend through the festive season and beyond would be crucial for growth as well as virtuous private investment cycle. So, uh, festive season आने वाला है, अगर फेस्टिव सीजन में ये अर्बन डिमांड नहीं बढ़ती है तो फिर चिंता की बात हो जाएगी इंडिया की इकॉनमी के लिए, क्योंकि जो फूड इन्फ्लेशन है वो तो बहुत ज़्यादा हाई हो रखा है। अगर फूड इन्फ्लेशन कम नहीं होगा और फेस्टिव सीज़न में ये अर्बन डिमांड नहीं बढ़ेगी तो ओवरऑल जीडीपी एक्सपेक्टेशन से कम रह सकती है। With global oil prices turning benign, the center must consider passing through the reduced cost to consumer and cut level embedded into retail fuel prices. A substantial fuel price cut as opposed to token 2 rupees of relief per liter unveiled this March can support demand in the economy. So global oil prices धीरे-धीरे कम हो चुके हैं और सरकार को सब्सिडी बढ़ाने की ज़रूरत है और फ्यूल प्राइसेस कम करने की ज़रूरत है। फ्यूल प्राइस कम होंगे तो ओवरऑल लोगों को डायरेक्टली तो बेनिफिट मिलेगा ही, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम होगी तो ओवरऑल जो फूड इन्फ्लेशन है वो भी कम हो जाएगा, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू ही फूड एक जगह से उधर दूसरी जगह जाता है। सो ओवरऑल जो फूड की क्रॉस है, कॉस्ट है वो काफ़ी कम हो जाएगी। तो ये सरकार को करने की ज़रूरत है ताकि अर्बन डिमांड बढ़ाई जा सके। ये हमारा कंप्लीट आर्टिकल था। होपफुली आपको सारा आर्टिकल क्लियर हो गया होगा।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है मैड डॉक्ट्रिन। यह आर्टिकल thehindu में आया है। G S two I R mains के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। बेसिकली जो यूक्रेन रशिया वॉर चल रही है उसके जो रीसेंट डेवलपमेंट है उसे देख लेते हैं। The Russian President Vladimir Putin revision of Russia nuclear doctrine announced last week is a worrying increase in the war rhetoric surrounding the Russia-Ukraine conflict. So recently जो रशिया के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने अपनी न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन को अनाउंस किया है और रिवाइज किया है, जो कि बहुत ज़्यादा खतरे की बात है रशिया यूक्रेन कन्फ्लिक्ट के पर्सपेक्टिव से। क्या चेंज किया है वो देख लेते हैं। In the event of conventional attack on Russia by any country that is supported by nuclear power, Russia would consider that a joint attack and presumably deal with the threat accordingly. ठीक, सो ये सबसे पहले ये कहा गया है कि अगर कोई भी कंट्री कन्वेंशनल वॉर करती है, कन्वेंशनल अटैक करती है with the support of other country, तो रशिया ये जो, अ, कंट्री अटैक कर रही लेट्स से यूक्रेन, और इसे यूएस ने सपोर्ट किया है, तो रशिया जो है इसे जॉइंट अटैक मानेगी, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये कही गई है कि Russia could use nuclear weapon in response to a conventional attack posing a critical threat to its sovereignty. अगर, अ, कन्वेंशनल वेपन के थ्रू भी अटैक किया जा रहा है ये जॉइंट अटैक, तो अपनी सॉवरेंटी को बचाने के लिए न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल कर सकता है रशिया। ये उनकी न्यू डॉक्ट्रिन है। तो ये जो डॉक्ट्रिन चेंज है ये किसके बैकड्रॉप में आई है? यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट हैं उनकी जो विजिट हुई थी अभी यूनाइटेड स्टेट्स, उसके बैकड्रॉप में, जहाँ पर वो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी से भी मिले थे। सो, अ, जो ज़ेलेंस्की हैं वो यूएस गए थे विजिट करने, वहाँ उन्होंने अपना विक्ट्री प्लान जो है रखा और यूएस से मदद मांगी, यूएस से मिसाइल मांगी और वेस्टर्न कंट्री से भी मिसाइल मांगी कि वो मिसाइल दें ताकि, अ, यूक्रेन उस मिसाइल को यूज़ करे और एयर स्ट्राइक कर सके। और इसी के बैकड्रॉप में ये न्यू डॉक्ट्रिन चेंज देखने को हमें मिल रहा है रशिया के तरफ से। Weaponry including Storm Shadow, ATACMS missile can only be used for Ukraine defense, although Western capitals turned a blind eye when Ukrainian forces invaded the Russian oblast of Kursk in August with tank and weaponry, allowing Mr. Zelensky to rack up a symbolic win and possibly some leverage in future negotiation for peace. So, uh, अभी जो है इनकी डिमांड क्या है, जो स्टॉर्म शैडो है और A T A C M S missile है, ये अभी तक डिफेंस के लिए यूज़ कर रहे थे, अब अटैक के लिए भी यूज़ करने दिया जाना चाहिए। और वेस्टर्न कंट्री ने यूनाइ-, यूक्रेन को थोड़ा सपोर्ट तो किया ही था जब यूक्रेन ने अटैक किया था रशिया के ऊपर कुर्स्क रीजन में, और उसे जीत भी लिया था और फ्यूचर में नेगोशिएशन में वो काम भी आएगा। हाउएवर।
धीरे धीरे जो वेस्टर्न कंट्री है उनका जो सपोर्ट है वो ख़त्म होता जा रहा है और उसके बाद से रशिया ने हिट बैक करना भी शुरू किया है और कुर्स्क रीजन में लगातार जो है ट्रुप्स मोबिलाइज कर रहा है। इसके अलावा एक न्यू फ्रंट भी खोल दिया है यूक्रेन का पो पोक्रोवस्क रीजन है ना। तो ये रीजन नाम याद रखेंगे, प्लेसेस इन न्यूज़ में आपको पूछा जा सकता है कहाँ पर है। सो यहाँ पर एक और फ्रंट जो है खोल दिया है रशिया ने, यहाँ पर भी ट्रुप्स जो है अटैक कर रहे हैं। सो जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं वो ये थिएटर ऑफ वॉर में आने से अब अपने आप को रोक रही है। सपोर्ट क्या है? फाइनेंशियल सपोर्ट है। जैसे कि जो बाइडन ने रिसेंटली एट बिलियन डॉलर का एडिशनल मिलिट्री एड प्रोवाइड किया है यूक्रेन को, विदाउट एनी रेफरेंस कि इसे रशिया के अंदर यूटिलाइजेशन करना है या कहीं और करना है, लेकिन ऑब्वियस है। सो एट बिलियन डॉलर का ये फंड जो है दिया गया है यूक्रेन को। तो फाइनेंशियल एड कर रहे हैं, लेकिन इसके अलावा और कुछ भी नहीं है वेस्टर्न कंट्री की तरफ से, ठीक। सो ये जो ओवरऑल वॉर है ये किस पर डिपेंड करेगी? काफ़ी कुछ यूएस के इलेक्शंस पे। अगर डोनाल्ड ट्रंप आ गया तो हो सकता है कि यूएस जो है पूरे तरीके से सपोर्ट ख़त्म कर दे यूक्रेन को, काफ़ी ज़्यादा इसके चांसेस हैं, ठीक। It remains to be seen whether Mister Putin will be assuaged और if concerns about the war reaching a nuclear threshold. It remains to be seen whether Mr. Putin will be assuaged or if concern about the war reaching a nuclear threshold will grow from this point on, and it hoped countries including India that have committed to finding a path to dialogue and peace redouble their efforts to prevent such a catastrophe. So ये देखना पड़ेगा कि यार ये जो एस्केलेशन ऑफ वॉर है ये होता है या फिर जितनी भी कंट्रीज़ हैं जो कि पीस प्रोसेस में लगी हुई हैं, ये वॉर को ख़त्म करने में लगी हुई हैं, वो सक्सेसफुल होती हैं, है ना। इंडिया जैसी कंट्री जो कि कोशिश कर रही है कि जल्द से जल्द पीस इंश्योर किया जाए, अपने एफर्ट्स को उन्हें डबल करने की ज़रूरत है ताकि इस तरह की जो वॉर सिचुएशन है वो ना आए। न्यूक्लियर वॉर ट्रिगर हुई तो अर्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। New Delhi has said that it conveyed messages to Moscow when safety concern grew over the Zaporizhzhia nuclear plant. तो ज़ैपोरिज़िया न्यूक्लियर प्लांट यूक्रेन में है। सो इससे रिलेटेड जब इशू आया था, कंसर्न आया था, तभी इंडिया ने भी अपने कंसर्न्स व्यक्त कर दिए थे कि न्यूक्लियर वॉर ट्रिगर नहीं होना चाहिए या न्यूक्लियर अटैक किसी तरह का नहीं होना चाहिए। सो काफ़ी कुछ जो है पीस प्रोसेस पर डिपेंड करेगा, अदरवाइज़ ये जो वॉर है ये अलग लेवल पर एस्केलेट हो सकती है। कुछ यूएस के ऊपर डिपेंड करेगा, यूएस को बैकआउट करने की ज़रूरत है, एक बेहतर पीस प्रोसेस मैकेनिज्म की ज़रूरत है, डायलॉग्स के थ्रू इस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने की ज़रूरत है, अदरवाइज़ अर्थ के लिए ये बिल्कुल भी सही नहीं होगा। सो ये हमारा कंप्लीट आर्टिकल था। होपफुली आर्टिकल आपको क्लियर हो चुका होगा।